हेलो एवरीवन, आज है 30 दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं इजी ट्रिप प्लानर, या आप इसको EaseMyTrip कह लो। चालीस रुपए का शेयर है, एक बड़ी रफ्तार कल यहाँ पर देखिए चार परसेंट की तेजी यहाँ पर दिखाई जरूर है। और ये वो कंपनी है जो पिछले कुछ टाइम से लगातार गिरता जा रहा है, लेकिन देखा जाए तो जब भी ये थर्टी सेवन थर्टी एट रुपीज़ की रेंज में जाता है एक तेजी आती है, लेकिन जब भी ये 42 से लेकर 43 की रेंज में जाता है एक प्रॉफिट टेकिंग वहां पर देखने को मिल जा रही है। और ग्राफ अगर आप देखोगे तो भाई साहब जब से आया है एक बड़े डिक्लाइन से ही ये गुजरा है और लंबे समय से ये गिरावट दिखाता हुआ नजर आया है। हालांकि मैं कहूंगा कि गिरावट तो है यहाँ पर, वो भी ऐसे वक्त में जहां बाजार ने पिछले दो महीनों में शानदार तेजी दिखाई है, वहां पर यहां पर आपको वो तेजी देखने को नहीं मिल रही। हालांकि बीच में अटेम्प्ट करा भी था तो वापस गिर गया ये, और वीडियो में उसके बारे में बात भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो इजी ट्रिप प्लानर चालीस रुपये का ये शेयर है, एक साल में लगातार गिरावट ही यहाँ पर बनी हुई है। और दो दिन पहले एक खबर आई थी कि इन्होंने तेरह परसेंट का स्टेक खरीदा है इको होटल्स एंड रिसोर्ट में। और देखा जाए तो according to the company stock exchange filing, the investment is aimed at acquiring a minority interest to the promoters environmentally, जो मतलब हॉस्पिटलिटी जो सेक्टर है वहां पर। और जो कंपनी के जो फाउंडर है और सीईओ है उनका ये कहना है कि our choice is to invest in stakes aligned with our vision to contribute positively to the growth of eco friendly and green hotels. और यहाँ पर इन्होंने छोटा सा ही सही लेकिन इको होटल्स और रिसोर्ट्स में हिस्सा यहाँ पर खरीदा हुआ है। और जो इको होटल्स के जो एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन है उनका भी कहना है कि this strategic association between EaseMyTrip and Eco Hotels and Resort Limited may turn out to be a game changer as such a synergy to hardly seen in the hospitality sector. तो यहाँ पर सिंपल सी बात है कि एक छोटा सा स्टेक यहाँ पर खरीदा है तो ये ना समझा जाए कि भाई साहब बहुत बड़ी है। और अगेन इको होटल देखा जाए तो कोई उतना बड़ा ग्रुप नहीं है, छोटा मोटा ग्रुप ये भी है। और जहाँ तक बात करें इस कंपनी में, देखो वॉल्यूम का गेम बहुत ज़्यादा चला है, तकरीबन तकरीबन तीन करोड़ के आसपास के शेयर ट्रेड होते कल यहाँ पर नजर आए, तीन करोड़। और कंपनी को लेकर अगर आप नज़र करोगे EaseMyTrip तो according to money control user hundred percent लोग कह रहे खरीदारी करो, थोड़ा सा ये सरप्राइजिंग भी है। और कंपनी के नंबर्स अगर आप देखोगे तो, तो डेफिनेटली बहुत बड़ा इंक्रीज यहाँ पर देखने को मिला ज़रूर है, काफ़ी बड़ा इंक्रीज है। प्रॉफिट वाइज भी देखोगे तो अच्छा प्रॉफिट है, एनुअल प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो।
अब आप बोलोगे कि भाई साहब कंपनी तो क्वार्टरली रेवेन्यू अगर आप देखो तो 120 करोड़ के आसपास का कर रही है, प्रॉफिट भी देखा जाए तो लास्ट क्वार्टर में 50 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है, लेकिन फिर भी 40 रुपये इतना सस्ता शेयर कैसे मिल रहा है? तो अगेन कहता हूँ इसकी एक्चुअल जो वैल्यू है वो 40 नहीं कहीं ज़्यादा है, लेकिन कंपनी ने बोनस दे दिया एक ही साल में दो बार, 2022 में इसने दो बार बोनस पे कर दिया, प्राइस एडजस्ट हुआ। उसके अलावा एक बार स्प्लिट भी हो गया उसी साल में, प्राइस एडजस्ट हुआ। और यही वजह है कि एक्चुअली में आपको इसका प्राइस कम देखने को मिल रहा है। ये जो आप शार्प डिक्लाइन यहाँ पर जो देख रहे हो ना, ये भाई साहब ये बोनस और स्प्लिट की वजह से ही हुआ है, ठीक है। जो, जो शार्प डिक्लाइन आपको देखने को मिल रहा है ये उसी की वजह से है और कोई वजह नहीं है उसके पीछे की। और देखा जाए तो कंपनी ने बहुत बड़ी तेज़ी दिखाई थी बाद में, क्योंकि देखो आईपीओ को अच्छा रिस्पांस मिला था, भागा था ये, लगातार भागा था ये, उसके बाद एक लेवल पे आके अटका और उसके बाद जब ये बोनस वाला स्प्लिट वाला झमेला यहाँ पर देखने को मिला, ये गिरा और उस हिसाब से प्राइस एडजस्ट भी हुआ। अगर आप वैल्यूएशन के हिसाब से देखोगे तो भी 46 का पी है, थोड़ा सा आप इसको सस्ता कह सकते हो सेक्टर पी 73 के मुकाबले। लेकिन अगर ये 44 रुपीज़ के रेंज में जाएगा, ये महंगा होगा, प्रॉफिट टेकिंग वहाँ से ज़रूर आएगी। कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की बात नहीं है। देखो कुछ यूजर्स इक्का दुक्का आपको सोशल मीडिया पे प्रमोट करते नजर आ जाएंगे इसको, ठीक है, लेकिन एनालिस्ट यहाँ पर मना करते हैं। जहाँ तक कंपनी में अगर आप फिनेंशियल की तरफ जाओगे तो अच्छी बात है कि सितंबर क्वार्टर के नंबर देखो बहुत अच्छे थे, 144 करोड़ का रेवेन्यू था, ऑलमोस्ट 50 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, लेकिन फिर भी शेयर में तेज़ी नहीं आई थी, फिर भी शेयर में तेज़ी नहीं थी। देखो दिसंबर के भी नंबर अच्छे होंगे, रीज़न ये है कि देखो दिसंबर फेस्टिवल वाला सीज़न होता है, त्योहारों वाला सीज़न होता है, लोग घूमने वगैरह जाते भी। इसके अलावा वर्ल्ड कप वाला भी टाइम ये रहा है दिसंबर क्वार्टर, तो कहीं ना कहीं नंबर्स अच्छे एक्सपेक्टेड होंगे। और देखो दिसंबर क्वार्टर में नंबर हमेशा अच्छे ही आते हैं। अगर आप पिछला साल भी देखोगे तो वो आप देख पाओगे कि सितंबर में 112 करोड़ का रेवेन्यू था और दिसंबर में 140 करोड़ हो गया, प्रॉफिट 28 से बढ़कर 41 42 पर आ गया। तो ये होगा, दिसंबर के नंबर डेफिनेटली अच्छे होंगे, वो ख़राब नहीं होंगे। लेकिन उसके बाद जब मार्च क्वार्टर के नंबर आएंगे तो वो फिर बाद में अप्स एंड डाउन्स वाले होंगे और वो आपको गिरावट की वजह दिखाते नजर आ सकते हैं। जहां तक हम शेयर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर के पास 65.54% की होल्डिंग है। प्रमोटर ने बहुत सारी क्वांटिटी बेची, 74.90% की जो प्रमोटर की होल्डिंग थी वो सितंबर आते आते 65.54 पर आ गई। और प्रमोटर ही नहीं, म्यूचुअल फंड्स ने भी बहुत बड़ी बिकवाली करी, 0.61 से सिर्फ 0.06 पर आ गए। तो देखा जाए तो प्रमोटर ही नहीं, बड़े फंड हाउस में म्यूचुअल फंड की तरफ से बहुत बड़ी एग्जिट यहाँ पर देखने को मिली। बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन की बात अगर कहें तो थोड़ी बहुत क्वांटिटी उनकी तरफ से ऐड जरूर करी गई है। डोमेस्टिक की तरफ से two point thirty one percent, two point thirty सेवन परसेंट की होल्डिंग है और F I two point thirty percent की होल्डिंग यहाँ पर लेकर बैठे हैं। ज़्यादातर जो क्वांटिटी खरीदारी हुई है वो सिर्फ रिटेल की तरफ से ज़्यादा हुई है। जो दस परसेंट की होल्डिंग थी पहले वो आज बढ़कर सोलह से सत्रह परसेंट हो चुकी है। अदर पार्टीज की भी तकरीबन तेरह परसेंट के आसपास की होल्डिंग यहाँ पर देखने को मिल रही है। देखो EaseMyTrip को लेकर मैं अभी के लिए इतना कहूँगा कि कंपनी खराब नहीं है, लेकिन आपको चालीस रुपये देखने में जो सस्ता लगता है ना, एक्चुअली में वो सस्ता नहीं है। क्योंकि देखो एक ही साल के अंदर दो बार बोनस, एक बार स्प्लिट क्यों किया, क्यों किया? अगर वो नहीं किया होता और आज ये शेयर आपको तीन सौ चार सौ के आसपास देखने को मिलता तो क्या खरीदते लोग? वो भी एक क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर। तो देखो मैं अभी के लिए तो इतना ही कहूँगा कि सस्ता भाव देख के खरीदारी करने के लिए मत चले जाइएगा यहाँ पर। मुझे लगता है कि यहाँ पर देखो अगर आपके पास है तो होल्ड कर सकते हो, पहली चीज़, ठीक है, होल्ड कर सकते हो। अगर ये 42 से लेकर 44 की रेंज में जाता है तब भागने वाले मौके बनेंगे यहाँ से, तब एग्जिट करने वाले मौके बन जाएंगे यहाँ पर। लेकिन अगर वापस गिरकर ये 36, 37 की रेंज में आता है तब शायद खरीदारी के भी मौके बन जाएंगे यहाँ पर, तो वो चीज़ भी है। यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिहाज से मैं उतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं हूँ। रीज़न सिंपल है कि देखो यार ये काम, ये कंपनी जो काम करती है, जिस सेक्टर से बिलोंग करती है, ये अकेली नहीं है, बहुत सारी कंपनियां हैं, बहुत लोग ये सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, बहुत लोग बुकिंग वगैरह की अगर आप बात करो तो ये बहुत लोग कर रहे हैं, तो ये अकेली नहीं है। और जो कंपटीशन अगर आप देखोगे आने वाले टाइम में ये और कंपटीशन बढ़ेगी फ्यूचर में, और कंपटीशन यहाँ पर बढ़ने वाली है। तो ऐसा नहीं है कि ये कंपनी बहुत ज़्यादा फ़ायदे में रहेगी, ऐसा नहीं होने वाला है। इनके मार्जिन हमेशा थिन ही रहेंगे फ्यूचर को लेकर भी, और यही वजह है कि अभी के लिए मैं इसको अवॉइड करना ज़्यादा पसंद करूँगा, क्योंकि ये जिस रेंज में बैठा हुआ है बाज़ार, देखो पिछले दो तीन महीनों में भैया आंधी की तरह भागा है, यहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ है। यहाँ पर जब भी कोई खबर आ, आ जाती है ये दौड़ने लगता है। आज से पहले जब शंकर शर्मा जो कि काफ़ी बड़े इन्वेस्टर है, उन्होंने जब यात्रा डॉट कॉम का I P O आ रहा था तब यात्रा को और इसको कंपेयर करा था, और तब दिख रहा था कि EaseMyTrip उनको अच्छा लग रहा था अगर वैल्यूएशन के हिसाब से कंपेयर टू यात्रा। एक दिन में शेयर भाग गया था, एक दिन में शेयर भागा था, ये वाला टाइम था, ये एक दिन में शेयर भागा था, लेकिन बाद में क्या हुआ, हर बार गिर गया यहाँ से। तो देखो जब भी खबर आती है ये भागना शुरू करता है, और जब कुछ नहीं होता है ये वही करता है जो हर बार होता है, वापस से गिरावट। और यही वजह है कि मैं इसको अभी के लिए अवॉइड करना ज़्यादा पसंद करूँ, क्योंकि जिस प्राइस से बैठा है ये मिड वाला प्राइस है, यहाँ से रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा है और रिवॉर्ड कम है। अगर यहाँ से गिरावट दिखाएगा 37 की रेंज में जाएगा तब शायद रिस्क लेने वाले मौके बनते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि 42 से 44 का जो लेवल होगा वो एटलीस्ट एक रेजिस्टेंस वाला लेवल है, और वहाँ से प्रॉफिट टेकिंग पहले भी देखने को मिल रही है। तो बाकी मर्जी आपकी है, नजर रखिएगा इस कंपनी के ऊपर। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज सब्सक्राइब करें। और ईजी ट्रिप प्लानर या EaseMyTrip के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.